हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Aries, Taurus, Gemini, Cancer यानी कि मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका sun sign हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि आने वाला हफ्ता आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो सबसे पहले मैं ओवरऑल एनर्जीज जो भी इस वीक की रहेंगी उसके लिए कार्ड निकालूंगी, एंड then you know आपका स्टार्टिंग का वीक कैसा रहेगा, मिड वीक कैसा रहेगा and end of the week कैसा रहेगा, उन कार्ड्स के लिए एक एक क्लेरिफायर भी निकालेंगे। तो सबसे पहले ओवरऑल एनर्जीज Aries आप लोगों के लिए आने वाले हफ्ते की क्या रहेंगी। Let's see Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक ओवरऑल के लिए क्या लेकर आ रहा है, ओवरऑल क्या एनर्जीज हैं। तो Aries कमिंग वीक की ओवरऑल एनर्जीज आपके लिए क्या रहेंगी। तो Aries देखिए यहाँ पे डेविल रिवर्स का कार्ड है। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का प्रेशर रहता हुआ दिख रहा है। इस प्रेशर के लिए सब Aries के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन देखिए यहाँ पे डेविल रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा किसी चीज़ को लेकर ज़्यादा ऑब्सेसिव हो सकते हैं, ज़्यादा you know possessive हो सकते हैं। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए you know personal front हो सकता है, कुछ के लिए कोई कनेक्शन, कोई रिलेशनशिप हो सकता है। और देखिए जब भी भी डेविल का कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपने एक you know surrender mode में रहना है, जिस भी गॉड को मानते हैं उन पे कंप्लीट फेथ रखना है। अब देखते हैं Aries की स्टार्टिंग ऑफ the week आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। तो यहाँ पे फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक्टिविटी नहीं होती हुई दिख रही है, आप बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। एंड मिड वीक देखते हैं। मिड वीक के लिए यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स का कार्ड है, जो कि कहीं you know किसी लेवल पे एक स्टक एनर्जीज की बात करता है। और यहाँ पे देखिए ये थोड़ा थोड़ा सब Aries के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत स्पीड से किसी चीज़ में आगे बढ़ना चाहते हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, नहीं ले पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप अगेन अटका हुआ महसूस कर रहे हैं, आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन एक्सटर्नल लेवल पे चीज़ें बड़ी तेज़ से आगे बढ़ रही हैं और आपको ऐसे लग रहा है कि जैसे आप पीछे रह गए, आप उनके साथ अपनी स्पीड नहीं मैच कर पा रहे हैं जो एक्सटर्नल फ्रंट पे इवेंट्स रह रहे हैं या फिर हो रहा है। एंड देखिए कहीं आपको ऐसा लग सकता है कि चीज़ें उस डायरेक्शन में नहीं जा रही हैं जिस डायरेक्शन में आप चाह रहे हैं।
And end of the week के लिए देखें टॉवर रिवर्स, तो ये कार्ड भी कहीं देखिए एक गुस्सा, एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन की बात करता है। अब एक बार ही हम क्लैरिफायर निकाल के देख लेते हैं कि you know कैसे आप इन एनर्जीज में से खुद को बाहर भी निकाल सकते हैं या फिर ब्रॉडर लेवल के लिए क्या रह रहा है you know या क्यों रह रहा है। So Aries energies for the coming week, clarifiers for Four of Swords, Wheel of Fortune reverse and Tower reverse. Aries uh, energies for the coming week. Aries के लिए आने वाला हफ्ता क्या लेकर आ रहा है? Aries के लिए आने वाला हफ्ता क्या लेकर आ रहा है? क्या गाइडेंस है जिससे आप Aries आने वाले हफ्ते को थोड़ा सा बेहतर कर सकते हैं? Aries के लिए आने वाला हफ्ता क्या लेकर आ रहा है और कैसे Aries आप बेहतर कर सकते हैं, क्या आपके लिए गाइडेंस है? तो देखिए फोर ऑफ सोर्ड्स के लिए आ, मैंने क्लेरिफायर निकाला है और यहाँ पे कंप्लीशन का कार्ड आया है। तो हो सकता है कोई चीज़ आपको कंप्लीट करनी है और कहीं you know आप उस तरीके से उस चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, नहीं होना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फेज़ आपकी लाइफ में एंड हो रहा है, कोई नई बिगनिंग हो रही है जिसको लेकर आप थोड़ा सा हो सकता है कि you know great नहीं फील कर रहे हैं, कहीं आप उसी वजह से चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, बैक सीट ले रहे हैं। एंड अब Aries व्हील ऑफ फॉर्चून के लिए क्लेरिफायर निकालते हैं, देखते हैं व्हील ऑफ फॉर्चून क्या कह रहा है कमिंग वीक में। और देखिए यहाँ पे wheel of fortune mid mid week के लिए आया है। तो let us सी, यहाँ पे देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून के नीचे स्लोइंग डाउन का कार्ड है। तो देखिए कितनी कंट्रास्टिंग सी एनर्जीज हैं, जहाँ व्हील ऑफ फॉर्चून बहुत स्पीड से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है और रिवर्स कार्ड कहीं you know एक स्टक एनर्जीज की बात करता है, जो कि मैंने आपको अभी कहा। और यहाँ पे स्लोइंग डाउन का कार्ड भी बहुत एक स्लो तरीके से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है। इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें, दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। या तो आप बहुत स्पीड से, जैसे कि मैंने आपको बताया, आगे बढ़ना चाह रहे हैं और नहीं बढ़ पा रहे हैं क्योंकि आप बहुत सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आप किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे, आप किसी भी तरीके का चांस नहीं लेना चाह रहे। एंड uh, कुछ के लिए हो सकता है कि जैसे कि आपको बताया सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस, एक्सटर्नल लेवल पे चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, लेकिन आप अगेन सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं और आपको ऐसे लग सकता है कि आप शायद पीछे रह गए हैं, पीछे you know छुट गए हैं, मैं ये भी कह सकती हूँ। लेकिन आपका मेजर एक कंसर्न रह रहा है कि आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, आप सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और Aries देखिए बहुत you know अच्छी बात होती है सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना, लेकिन एट टाइम्स क्या होता है ना, हम जब टू मच सेफ्टी और सिक्योरिटी के ऊपर फोकस करते हैं तो हम अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस करते हैं और बाद में हम रिग्रेट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कहूँगी कि एक बैलेंस रखें, ना तो बहुत स्पीड मेंटेन करें, ना ही बहुत ज़्यादा स्लो डाउन होएं, और इन द प्रोसेस अपॉर्चुनिटीज़ को ज़रूर रिकग्नाइज़ करें, अपॉर्चुनिटीज़ का ज़रूर ख्याल रखें। एंड अब टॉवर के लिए हम क्लैरिफायर निकालते हैं। टॉवर कार्ड यहाँ पर क्या कह रहा है? तो देखिए टॉवर के लिए हमारे पास the fool का कार्ड है। तो हो सकता है कि पीछे आप बहुत कैजुअल रहे चीज़ों को लेकर, आप थोड़े से केयरलेस रहे, या फिर जितना एफर्ट आपकी तरफ से रिक्वायर्ड था आपने उतना नहीं दिया और अब कहीं आप परेशान हो रहे हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी Aries, परेशान होने से तो कोई मसला हल होगा नहीं। जो हो गया वो हो गया। अब आप कैसे चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, you know, उस पर फोकस करेंगे। जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेनी चाहिए पीछे आपने नहीं ली, आप उसको लें और कैसे आप थोड़ा सा पर्टिकुलर होके, थोड़ा सा अगेन मैं कहूँगी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेके चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, उस पर फोकस करें। क्योंकि फ्रस्ट्रेट होने से, गुस्सा करने से यकीन मानिए आप चीज़ों को और ख़राब करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये आपके लिए एक गाइडेंस भी रहेगी। ओवरऑल गाइडेंस Aries आप लोगों के लिए देख लेते हैं कि कमिंग वीक में क्या रहेगी। Overall guidance for Aries for the upcoming week, overall guidance for Aries for the upcoming week, overall guidance for Aries for the upcoming week. तो देखिए द आउटसाइडर का कार्ड है और मैं इन सब कार्ड्स को कंबाइन करके अगर मैं इस गाइडेंस को देखूं तो या तो आप अपने आप को ना बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप ना दूर दूर से उसको देख रहे हैं। आप दूर दूर से, मैं ये भी कह सकती हूँ किसी लेवल पे तरस रहे हैं, काश ये हो जाए तो कितना बेहतर रहेगा ना, काश ये डिज़ायर मैनिफेस्ट हो जाए तो कितना बेहतर रहेगा, ये गोल पूरा हो जाए तो कितना बेहतर रहेगा। लेकिन आप शायद you know action initiatives नहीं ले रहे हैं। और यहाँ पे फोर ऑफ सोर्ड्स को देखें तो वो भी यही कहता है कि आपकी पैसिव एनर्जीज़ हैं, आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते ले रहे हैं। और यहाँ पे देखिए slowing down and wheel of fortune reverse को देखें तो ये भी कहीं कहता है आप बहुत सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं, आप अपनी तरफ से you know जो भी रिक्वायर्ड है उसको नहीं कर रहे हैं। और देखिए आप रिस्क ना लें। देखिए मैं भी इस फेवर में नहीं हूँ कि आप रिस्क लें, बट कैलकुलेटेड रिस्क हमें लेना पड़ता है ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए, वो ज़रूर आप लें। एंड यहाँ पे देखिए टॉवर भी कहीं मन ही मन चीज़ों को सोचने की और उसको लेकर फ्रस्ट्रेट होने की बात करता है। तो यहाँ पे आपके लिए गाइडेंस यही होगी Aries की, अगर आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करना चाहते हैं जो दो तो जो दरवाजे बंद हैं ना उनको आप बंद ना मानें। देखिए एक बुक मैंने पढ़ी थी थिंक एंड ग्रो रिच, हालांकि देखिए वो रिच होने के ऊपर थी, बट लाइफ में कोई भी एरिया हो आपके लिए वो चीज़ ना तभी होती है या फिर नामुमकिन मैं कहूँगी तभी होती है जब आप अपने मन में उसको गिव अप कर देते हैं, जब आप मन में ये सोच लेते हैं ये तो आपको मिल ही नहीं सकती, ये तो आप अचीव कर ही नहीं सकते। यकीन मानिए अगर आप गिव अप नहीं करेंगे, आप will power रखेंगे, डिटर्मिनेशन रखेंगे, सामने से आपको बिल्कुल नामुमकिन लग रही है, बिल्कुल आपको लग रहा है पॉसिबल नहीं है और आपको लग रहा है ये दरवाज़ा बंद हो गया, ये ना हो गया, और तो भी आप अपना एफर्ट करेंगे, तो भी आप अपनी तरफ से इनिशिएटिव लेंगे, तो आप डेफिनेटली उस चीज़ को पा लेंगे। यहाँ पे देखिए यूनिवर्सल ट्रुथ्स का हमने ख्याल रखना है। अब हम सोचें कि भाई इसी माइंडसेट से हम सूरज को ठंडा कर दें तो वो हम नहीं कर सकते हैं, हम धरती को चकोर कर दें हम नहीं कर सकते हैं। यस, जो एक you know इस फिज़िकल रियलिटी के दायरे में रह के चीज़ें होती हैं, जैसे कि अ, अगर मैं प्रोफेशनल फ्रंट की बात करूँ कि भाई ये मुझे करियर से रिलेटेड अचीव करना ही करना है, तो मैं उसको डेफिनेटली अचीव कर सकती हूँ जब तक मैं अपने मन में ये सोचती हूँ कि भाई ये मेरे लिए पॉसिबल है, मैं इसको अचीव कर सकती हूँ। एक प्रैक्टिकल मैं प्लान बनाती हूँ, स्ट्रेटेजी बनाती हूँ और उसके लिए एफर्ट्स करती हूँ। तो देखिए मैंने आपको प्रोफेशनल फ्रंट का एग्जाम्पल दिया है। किसी भी लाइफ के एरिया में proper planning, proper strategy, hard work, smart work, action initiatives can actually, you know, uh, help you. I don't know is the right word, but you can achieve your goal with this. तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक की एनर्जीज। एंड नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कि आने वाला हफ्ता क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज रहेंगी। तो ये Taurus वृषभ राशि वालों के लिए वीकली टैरो है, Tarot reading है, साप्ताहिक राशिफल है। Taurus वृषभ राशि आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा? Taurus वृषभ राशि आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा? Taurus वृषभ राशि आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा? तो Taurus मैं सबसे पहले आप लोगों के लिए थीम कार्ड निकालूंगी कि ओवरऑल इस वीक की एनर्जीज कैसी रहेंगी। तो यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। एंड अब Taurus starting week, mid week and end week के लिए कार्ड निकालेंगे। So Taurus starting week, end week, mid week. Taurus वृषभ राशि वालों के लिए स्टार्टिंग वीक के लिए यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, मिड वीक के लिए स्ट्रेंथ रिवर्स का कार्ड है एंड स्टार्टिंग वीक के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए ओवरऑल अगर हम थीम देखें Taurus, तो किसी अटकी हुई चीज़ में से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। ये वीक एक ओवरऑल के लिए एक मूवमेंट, एक शिफ्ट लेकर आ रहा है। सबके लिए डिफरेंट एरियाज होंगे, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है जिसमें पीछे आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, तो उसमें से इस वीक आप बाहर निकल रहे हैं। कुछ के लिए प्रोफेशन सॉरी पर्सनल फ्रंट हो सकता है, कोई रिलेशनशिप हो सकता है। तो कहीं देखिए आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि पीछे अगर कुछ इश्यूज थे, मसले थे, चैलेंजेस थे, तो उसमें से भी आप आगे बढ़ते हुए निकल दिख रहे हैं, उसमें से भी आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। ट्रैवल या तो आप कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड कोई प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। एंड स्टार्टिंग वीक के लिए यहाँ पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कह रहा है, या तो आप बहुत ज़्यादा you know अपने किसी लव्ड वन या फिर अपने किसी कुलीग को प्रोफेशनल फ्रंट के लिए दे रहे हैं। यहाँ पर कुछ Taurus के लिए हेल्प हो सकती है, कुछ Taurus के लिए फाइनेंसेस से रिलेटेड कोई हेल्प हो सकती है, कुछ के लिए इमोशनल हेल्प हो सकती है, या फिर आप बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। तो देखिए इन एनर्जीज़ में एक Taurus बैलेंस लाने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपने ये नहीं किया तो मिड वीक में एक फ्रस्ट्रेशन, एक इरिटेशन हो सकती है। और मैंने बहुत बारी अपनी रीडिंग्स में बोला है Taurus कि देखिए life is all about balance. आप यूनिवर्स को ही देख लें, आधा दिन आधी रात बनाई, हर चीज़ का ना काउंटर पार्ट यूनिवर्स ने बनाया है। अच्छा है तो बुरा भी है, फूल है तो कांटे भी हैं। इसी तरीके से देखिए जितना इम्पोर्टेंट देना होता है उतना इम्पोर्टेंट लेना भी होता है, और जितना इम्पोर्टेंट लेना होता है उतना इम्पोर्टेंट देना भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम ऑक्सीजन सिर्फ इनहेल करते रहेंगे तो क्या होगा, हम नहीं सर्वाइव कर पाएंगे। हमें एक्सहेल करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सिमिलरली अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते रहेंगे, हम ऑक्सीजन इनहेल नहीं करेंगे, तब भी हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसी तरीके से बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस कार्ड को I don't know आप लोग कितना देख पा रहे हैं, जो फिगर है इनके हाथ में तराजू है और ये रिवर्स है। तो कहीं तराजू भी बैलेंस मेंटेन करने की बात करता है, जो कि आप कुछ टाइम से या फिर इस वीक की स्टार्टिंग में या इस वीक नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। आप अगेन या तो ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हैं या फिर ले रहे हैं। इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करने की ज़रूरत है। और थोड़ा सा ना अपनी will power, determination को भी बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि हो सकता है कि आप मिड वीक में थोड़े से एग्जॉस्ट हो जाएं, या फिर आप अगर पीछे किसी चीज़ को बहुत सब्र के साथ, बहुत लविंगली, कंपैशनेटली डील कर रहे हैं, तो मिड वीक में आपकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं, बस बहुत हो गया, अब ना और नहीं मेरे से ये गुस्सा, ये फ्रस्ट्रेशन अंदर ही अंदर रखी जा रही है, और आपका ना वेंट आउट हो सकता है, फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं और गुस्सा you know आपको आ सकता है। एंड एंड वीक थोड़ा सा चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी प्रोफेशनल, पर्सनल किसी भी लेवल पे आती हुई दिख रही है। हालांकि देखिए बहुत बड़ी नहीं रहती हुई दिख रही है, बहुत एक छोटे लेवल पे कोई भी अपॉर्चुनिटी आ सकती है, अच्छी चीज़ आ सकती है, और अगर आप इस पे वर्क करेंगे, अगर आप इसको लेंगे तो आगे जाके ये बहुत बड़ी हो सकती है। और कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है by the end of the week आपको ऐसे लगे कि भाई बैलेंस मेंटेन कर लो और जो भी हुआ है उससे कुछ सीख लो और छोटे छोटे कदम जो भी आप चाहते हैं उसके लिए आप लेना चाह रहे हैं, आप ले रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। एंड येस, देखिए एंड ऑफ this week में मनी पैसे से रिलेटेड भी आपको कोई फ़ायदा हो सकता है। एंड एक और चीज़ ये कार्ड कहता है, किसी न्यूज़, ईमेल, मैसेज का वेट कर रहे हैं, आपको मिल सकता है और उससे कोई गेन फ़ायदा आपको हो सकता है। कुछ Taurus के लिए हो सकता है कि अगर आप पढ़ाई करना चाह रहे थे, कोई अपनी स्किल अपडेट करना चाह रहे थे, कुछ you know course लेना चाह रहे थे या किसी भी तरीके का you know knowledge gain करना चाह रहे थे, तो उससे रिलेटेड भी कुछ पॉजिटिव हो रहा है। एक बार ये क्लैरिफायर निकालते हैं Taurus आप लोगों के लिए कि ये कार्ड्स क्या कह रहे हैं। Taurus वृषभ राशि अपकमिंग वीक, Taurus वृषभ राशि अपकमिंग वीक, Taurus वृषभ राशि अपकमिंग वीक, Taurus वृषभ राशि अपकमिंग वीक। तो देखिए यहाँ पर इंटीग्रेशन का कार्ड है और देखिए ये सिक्स ऑफ पेंटिकल्स के लिए क्लैरिफायर है, तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड भी बैलेंस की बात कर रहा है। I don't know इन दोनों कार्ड्स को आप कितना देख पा रहे हैं। देखिए ये जो फिगर है ना, इनके इस हाथ में तराजू है और ये रिवर्स है, मैंने अभी आपको बताया, तो बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। और इस कार्ड में आप देखें यिंग यांग, यानी कि ये जो फिगर हैं इनके हाथ में एक यिंग एंड यांग की बॉल है जो कि आधी काली है आधी वाइट है और उसको कहीं you know integrate किया हुआ है। कार्ड का टाइटल भी इंटीग्रेशन है और ये कार्ड बैलेंस की ही बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी Taurus, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको बैलेंस रखना है। And see how amazingly cards हमें मैसेज देते हैं, कैसे you know हमें बताते हैं। और ज़्यादा यहाँ पे कंफर्म हो रहा है Taurus कि आपको बैलेंस रखने की ज़रूरत है। एंड देखिए यिंग एंड यांग भी कहीं ऑपोजिट्स के कंबाइन होने की बात करते हैं, कहीं अगेन एक बैलेंस लाने की बात करते हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें ट्राई कर रहे हैं, जो भी आपका आउटकम है उसको अचीव करने के लिए। एंड uh, या थोड़ा सा टू मच कुछ भी ना करें, अगर ज़रूरत से ज़्यादा कोई चीज़ कर रहे हैं या फिर ज़रूरत से कम कोई चीज़ कर रहे हैं तो उसका भी ख्याल रखें, एक बैलेंस लेकर आएँ। स्ट्रेंथ के लिए आपके लिए है इंटेंसिटी। एंड देखिए यहाँ पर इंटेंसिटी का कार्ड इनफैक्ट यही कह रहा है कि आप बहुत ऑब्सेसिव हो सकते हैं किसी चीज़ के लिए, यानी कि बहुत इंटेंस इमोशंस हो सकती हैं। तो ये गुस्सा आपको इसलिए भी आ सकता है कि अगेन थोड़े से ऑब्सेसिव हो रहे हैं, थोड़े से पॉजेसिव हो रहे हैं, बहुत इंटेंसिटी किसी चीज़ के लिए महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको अगेन कहूँगी कि आ, थोड़ा सा मॉडरेट अपनी एनर्जीज रखें, थोड़ा सा एक ये कार्ड भी कहता है कि टू मच अगर आप कुछ भी चीज़ कर रहे हैं वो ना करें।
और बहुत पैशनेटली ज़रूर आप अपने गोल, अपने मकसद या फिर जो भी चाहते हैं उसके लिए वर्क करें, लेकिन ऑब्सेसिव अगर हो रहे हैं तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। पेज ऑफ पेंटिकल्स के लिए क्लैरिफायर है द आउटसाइडर। तो हो सकता है कि by the end of the week opportunity आ रही है, लेकिन साथ ही साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं, या फिर मन ही मन आपको लग रहा है पता नहीं आप कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, you know पता नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा, डाउट आ रहा है। और अगर ऐसा आप पाएँ Taurus तो ज़रूर इसको ओवरकम करें, क्योंकि देखिए जो एक चीज़ हमें हमारी मंजिल, हमारे मकसद को नहीं अचीव करने देती है, वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारे मन के जो डाउट होते हैं ना, जो नेगेटिव सेल्फ टॉक होती है ना, जो एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड होता है ना, वही रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इसको अपने ऊपर हावी ना होने दें। और कुछ Taurus के लिए ये भी हो सकता है कि सिचुएशन सर्कमस्टांसेस उतने फेवरेबल नहीं हैं, या फिर किसी ख़ास इंसान से अगर आप किसी उम्मीद को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, किसी तरीके की हेल्प को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो वो उस तरीके से नहीं मिल रहा है। But I will suggest Taurus, let nothing stop you from achieving your goal. Will power रखेंगे, डिटर्मिनेशन रखेंगे तो ज़रूर जो चाहते हैं उसको अचीव कर पाएंगे। और देखिए मिड वीक के लिए भी यहाँ पे स्ट्रेंथ रिवर्स का कार्ड कह रहा है कि आप थोड़े से वीक महसूस कर सकते हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ वल्नरेबल महसूस कर सकते हैं। फिर से कहूँगी Taurus, इन एनर्जीज़ को अपने ऊपर बिल्कुल हावी ना होने दें, क्योंकि अगर आप अपने मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे तो उसकी कोई भी और वजह नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ you know जो आपने गिव अप किया या फिर आप वल्नरेबल हुए या आपने महसूस किया और उस वजह से आपने गिव अप किया या किसी भी और रीज़न की वजह से गिव अप किया, तो सिर्फ गिव अप करना ही रिस्पॉन्सिबल होगा और कोई चीज़ रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी। अब गाइडेंस ओवरऑल देख लेते हैं Taurus इस वीक के लिए आप लोगों के लिए क्या है। What is the guidance for Taurus? New vision. तो देखिए बहुत ही clarity के साथ ये कार्ड आपको मैसेज दे रहा है कि आपने हर चीज़ को डिफरेंट तरीके से परसीव करना है। न्यू विजन मतलब नए तरीके से चीज़ों को करें, ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड बहुत ज़्यादा फॉलो ना करें और बहुत ज़्यादा सेफ होकर भी आगे ना बढ़ें, कुछ कैलकुलेटेड रिस्क लें और जो भी काम आप कर रहे हैं ना उसको नए तरीके से देखें, नए नज़रिए से देखें, नए तरीके से परसीव करें और नया एक विजन अपने लिए बनाएं। ऐसा करेंगे तो इस वीक के एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। ओवरऑल के लिए अगर मैं आपको बोलूँ Taurus, तो कहीं चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं और जो भी चैलेंजेस से थे उनसे आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, लेकिन आप हो सकता है बैलेंस नहीं रख पा रहे हैं, उसकी वजह से अदरवाइज़ थोड़ी फ्रस्ट्रेशन, थोड़ी इरिटेशन आपको मिड वीक में हो सकती है।
लेकिन एंड वीक तक चीज़ें ठीक हो जाएंगी और अच्छी अपॉर्चुनिटी किसी भी लेवल पे आती हुई दिख रही है, लेकिन साथ ही साथ उससे रिलेटेड चैलेंज भी रह सकता है। और अगेन कहूँगी will power determination रखेंगे तो बहुत आसानी से उसको ओवरकम कर पाएंगे एंड न्यू विजन, नए तरीके से चीज़ों को परसीव करेंगे, नए नज़रिए से चीज़ों को देखेंगे, नए you know तरीकों से चीज़ों को करेंगे तो डेफिनेटली अपने गोल, अपने मकसद को अचीव कर पाएंगे, इस वीक के एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, आने वाला हफ्ता आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। सो ये है Gemini मिथुन राशि वालों के लिए आने वाले हफ्ते की रीडिंग। तो चलिए देखते हैं जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। Gemini मिथुन राशि साप्ताहिक राशिफल, Gemini मिथुन राशि साप्ताहिक राशिफल। तो जेमिनीज मैं सबसे पहले you know overall week के लिए एक कार्ड निकालूंगी कि ओवरऑल आप लोगों के लिए क्या एनर्जीज हैं, ओवरऑल कैसा रहेगा ये हफ्ता। तो ओवरऑल एनर्जीज के लिए जेमिनीज आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। तो देखिए ये कार्ड कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड फ़ायदा गेन होने की बात करता है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल हैं जो बहुत प्रैक्टिकल हैं, बहुत रियलिस्टिक हैं, या फिर you know बहुत वेल ऑफ हैं, बहुत सिक्योर हैं, सेफ हैं, उनकी सपोर्टिव एनर्जीज़ हैं, उनकी तरफ से बहुत एक कोऑपरेटिव एनर्जीज़ हैं। या फिर जेमिनीज आपकी ऐसी एनर्जीज़ रह सकते हैं जहाँ पे आप बहुत सिक्योर फील कर रहे हैं, आप बहुत सेफ ओवरऑल इस वीक महसूस कर रहे हैं, कंफर्ट रहता हुआ दिख रहा है या फिर कंफर्ट लग्जरी पे फोकस रहता हुआ दिख रहा है। कोई अच्छा खर्चा या तो आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, और हो सकता है अगेन मैं कहूँगी कोई चीज़ आप खरीद भी रहे हैं। अब देखते हैं Gemini starting week, mid week and end week आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। जेमिनीज मिथुन राशि starting week, mid week, end week. Geminis मिथुन राशि starting week, mid week, end week. Gemini मिथुन राशि starting week, mid week, end week. Starting week के लिए आप लोगों के लिए मैजिशियन का कार्ड है, again a very positive beautiful card Geminis. Mid week ten of ten of wands, तो थोड़ा सा एक हो सकता है आप रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा ले रहे हैं। अभी मैं क्लेरिफायर निकालूंगी तो और अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगी। एंड एंड वीक के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स है। तो अब देखते हैं you know और एक क्लियर पिक्चर जेमिनीज की आप लोगों के लिए आने वाला हफ्ता क्या लेकर आ रहा है। जेमिनीज मिथुन राशि starting week, mid week and end week. तो जेमिनीज स्टार्टिंग वीक के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड है एंड मिड वीक के लिए लवर्स का कार्ड है एंड एंड वीक के लिए the source का कार्ड है।
तो जेमिनीज देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैजिशियन का कार्ड है और हम सब लोग जानते हैं कि मैजिशियन ना झूठ को सच और सच को झूठ बहुत स्मार्टली कर देता है। तो यहाँ पर देखिए या तो आपकी एनर्जीज हो सकती हैं जेमिनीज, जहाँ पे आप थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली चल रहे हैं और हो सकता है कि आप बहुत हेल्दी तरीके से कर रहे हो या फिर मैं कहूँगी कि आपके मोटिव्स, आपके इंटेंशन बहुत अच्छे हैं और ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, ऐसा नहीं है जेमिनीज तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। और कुछ जेमिनीज के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है वो थोड़ा सा आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, आपके साथ बहुत स्मार्टली डील कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए डीपर लेवल के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है। प्रोजेक्शन के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक चेहरे के ऊपर दूसरा चेहरा लगा हुआ है। That means कि जो रियल चेहरा है उसको आप नहीं देख पा रहे हैं, अगर ये मैजिशियन you know कोई और है आपके अलावा। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी जेमिनीज कि आप अलर्ट रहें, आप कॉशियस रहें, आप कॉन्शियस रहें, ब्लाइंड ट्रस्ट ना करें। स्पेशली you know अगर आपको लगे कि भाई कोई इंसान है जो बहुत स्मार्टली कर डील कर रहे हैं आपको। और देखिए हमारा इनर सेल्फ जानता है, हमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स पता होता है, लेकिन you know हम जानते हुए भी उस टाइम पे नहीं कुछ कहते हैं, नहीं करते हैं। और जब वो इवेंट हो जाता है या फिर वो बात हो जाती है तो हमें लगता है यार मुझे लग तो रहा था कि ये चीज़ ठीक नहीं है या फिर वो इंसान बहुत स्मार्टली डील कर रहे हैं, बट I don't know उस टाइम पे मुझे क्या हुआ, क्योंकि सामने वाले का ऑरा इतना स्ट्रांग होता है ना कि आप समझते हुए भी उस टाइम कुछ नहीं कहते हैं, उस टाइम कुछ नहीं करते हैं। तो यहाँ पर Tarot reading का मकसद ये है कि आपको पहले से ही you know चीज़ों को बता के, आपको एक गाइडेंस दे के कैसे आप चीज़ों को बेटर कर पाएँ उस पर you know focus करें। तो यहाँ पर मैं आपको फिर से यही बोलूँगी कि हो सकता है कि कुछ लोग हैं आपकी लाइफ में जिनको आप नहीं क्लियरली देख पा रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि उनके मोटिव्स, उनके इंटेंशंस को आप नहीं समझ पा रहे हैं। और किसी भी लेवल पे अगर आपको मन ही मन ऐसा लगता है तो ज़रूर आप कॉशियस रहें। और यहाँ पे देखिए कुछ के लिए कोई सिचुएशन भी हो सकती है जहाँ पे आपको ऐसा लग रहा है कि आप क्लियरली उसको नहीं समझ पा रहे हैं। एंड देखिए प्रोजेक्शंस एक और चीज़ कहता है कि अगर आप किसी चीज़ को, इंसान को बहुत अच्छा समझ रहे हैं तो हो सकता है वो इतने अच्छे नहीं हैं, अगर आप बुरा समझ रहे हैं तो हो सकता है उतने बुरे नहीं हैं। तो नटशल में मैं आपको यही कहूँगी कि जब तक कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो, जब तक कि आप सच से पूरी तरीके से वाकिफ़ ना हो, जब तक कि एक clarity आप नहीं मन ही मन महसूस करें, आप कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस ना लें।
किसी बड़ी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व ना करें। और देखिए ओवरऑल अगर हम अदरवाइज़ देखें तो ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी starting of this week is going to be very very good. Magician नई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आएगा, बहुत एक एक्टिव एनर्जीज हो सकती हैं और आप भी बहुत जोश से, बहुत कॉन्फिडेंस के साथ उन अपॉर्चुनिटीज़ को रिकॉग्नाइज भी कर पा रहे हैं, अवेल भी कर पा रहे हैं। लेकिन अगेन डीपर लेवल के लिए प्रोजेक्शंस का कार्ड कहता है कि जो भी बड़े डिसीजन लें, जो भी बड़ा आप एक्शन लें, आप सच से ज़रूर खुद को वाकिफ़ करें। मिड वीक में हो सकता है आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं और उसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी प्रेशर हो रहा है, टेंशन हो रहा है, क्योंकि टेन ऑफ वॉन्ड्स के नीचे लवर्स का कार्ड है, तो रिलेशनशिप रीज़न रह सकता है आपकी इस परेशानी का, आपकी इस you know burden का, या फिर जो बहुत एक रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपने ली हुई हैं। लवर्स डजेंट मीन कि लव रिलेशनशिप, यहाँ पे कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है, बच्चों के का पेरेंट के साथ हो सकता है, पेरेंट का बच्चे के साथ हो सकता है, अगेन कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है। और मैं आपको यही बोलूँगी कि आपने अगर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, थोड़ा सा अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करें, ऑफलोड करें, जितना कर सकते हैं उतना ही करें। ज़रूरत से ज़्यादा करने से हम किसी भी चीज़ को बेहतर नहीं कर पाते हैं। ये चीज़ समझना जेमिनीज़ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर मैं you know example के तौर पे रिलेशनशिप की बात करूं तो हमें कितनी बारी लगता है ना हम ज़्यादा कर देंगे ना, या फिर हम ज़्यादा उनको लव एक्सप्रेस करेंगे या उनके लिए आगे से आगे जाके चीज़ें कर देंगे तो वो हमसे खुश हो जाएंगे, हमारा रिलेशनशिप बेटर हो जाएगा। एंड ट्रस्ट मी ऐसा नहीं होता है, बल्कि आपके ओवर करने से वो चीज़ ख़राब होती है। जैसे कि खाने में ना अगर एक चम्मच नमक डलना है, आप बीस चम्मच डाल देंगे तो खाना टेस्टी नहीं बनेगा, वो ख़राब हो जाएगा। इसी तरीके से हर चीज़ में मॉडरेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, राइट प्रोपोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें एंड थोड़ा सा अगर आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करेंगे तो मिड वीक को भी आप बेटर कर पाएंगे। एंड एंड वीक के लिए देखिए नई बिगनिंग होती हुई दिख रही है, एक डीपर लेवल के लिए बहुत एंथुजियाज्म, बहुत एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन आप बैलेंस नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं। या तो आप ज़रूरत से ज़्यादा दे रहे हैं या फिर ज़रूरत से ज़्यादा ले रहे हैं, और ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड अब देखते हैं जेमिनीज कि आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है इस वीक के लिए। What is the guidance for Geminis मिथुन राशि for the upcoming week? Break through, जो भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, जो भी लिमिटेशंस हैं, उनको आप ब्रेक करें और जो आपका गोल है, जो आपका मकसद है, उसके लिए आप बिंदास, बेखौफ, बिना किसी डर के एक्शन इनिशिएटिव्स लें।
और यहाँ पे एक चीज़ कहना चाहूँगी जेमिनीज, सबसे बड़ी रिस्ट्रिक्शन, सबसे बड़ी लिमिटेशन किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए हमारे नेगेटिव थॉट्स होते हैं, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं, हमारे ही you know again mind के नेगेटिव पैटर्न्स होते हैं। तो इनको ज़रूर तोड़ें, इनको ज़रूर ब्रेक करें और अगर ऐसा आपने करा तो जो भी आप चाहते हैं उसको आप डेफिनेटली डेफिनेटली अचीव कर पाएंगे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक की एनर्जीज, कमिंग वीक की रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कि आने वाला हफ्ता आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज रहेंगी। So this reading is for Cancer कर्क राशि साप्ताहिक राशिफल। Cancer कर्क राशि साप्ताहिक राशिफल, आने वाले हफ्ते की एनर्जीज, आने वाला हफ्ता आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। तो कैंसेरियन सबसे पहले मैं एक थीम कार्ड निकालूंगी, यानी कि ओवरऑल इस वीक की क्या एनर्जीज रहेंगी, और फिर starting week, mid week and end week. तो सबसे पहले overall energies, ten of wands reverse, और अभी इसके लिए मैं क्लेरिफायर भी निकालूंगी कि एक्चुअली टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड यहाँ पे क्या कह रहा है। Cancer कर्क राशि, starting week, mid week and end week. तो Cancer कर्क राशि वालों के लिए starting week seven of cups, mid week seven of swords and ये कार्ड गिरा है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। और अब इन सब कार्ड्स के लिए कैंसेरियंस एक क्लेरिफायर निकाल लेते हैं। Cancer कर्क राशि, starting week, mid week, end week and clarifier for the overall week की एनर्जीज। Cancer कर्क राशि कमिंग वीक की एनर्जीज, कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो यहाँ पे ये क्लेरिफायर है आप लोगों के लिए ओवरऑल एनर्जीज के लिए। स्टार्टिंग वीक के लिए लेजीनेस एंड मिड वीक के लिए ट्रस्ट, एंड वीक के लिए आप लोगों के लिए है मैच्योरिटी। तो देखिए ओवरऑल अगर हम देखें कैंसेरियंस, तो यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कह रहा है कि या तो किसी चीज़ को लेकर एक प्रेशर, एक स्ट्रेस आप महसूस कर रहे हैं, या फिर पीछे आप बहुत अगर you know एक प्रेशर, एक टेंशन महसूस कर रहे थे तो उसको आप ऑफलोड कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये वीक की एनर्जीज ऐसी रहेंगी जहाँ पे देखिए अगेन या तो किसी प्रेशर से अपने आप को आप you know relieve कर रहे हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा उसी एनर्जीज में जा रहे हैं। इस कार्ड के लिए एक मैसेज आपको मैं ज़रूर दूंगी कि अगर आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं तो ज़रूर ज़रूर उसको ऑफलोड करें, जितना कर सकते हैं उतना ही करें। एंड देखिए पेशेंस रखने की ज़रूरत है।
यानी कि इस वीक अगर आप किसी चीज़ को एक्सपेक्ट कर रहे थे, किसी चीज़ को चाह रहे थे, तो वो नहीं होता हुआ दिख रहा है। और मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि वो चीज़ आपको नहीं मिलेगी या फिर वो आपका काम नहीं बनेगा। No please, I am not saying that. मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ये बोल रही हूँ कि आपको थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा। हो सकता है इस वीक ना मिले, इससे नेक्स्ट वीक मिले। तो इस वीक की ओवरऑल एनर्जीज हैं जहाँ पे आप बहुत एक सब्र, पेशेंस रख रहे हैं या फिर आपको रखना पड़ रहा है। स्टार्टिंग वीक के लिए देखें तो यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे या तो आप अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, या फिर कोई आपको डिसीजन लेना है, चॉइस लेनी है, आपको समझ नहीं आ रहा है, आपके पास ऑप्शंस हैं, या you know मन ही मन आपको लगता है कि आ, ये डिसीजन ठीक रहेगा या फिर ये चॉइस कर लेते हैं, फिर एकदम से आपके मन में ख्याल आता है नहीं नहीं ये डिसीजन और चॉइस ठीक नहीं है, कोई और डिसीजन, you know दूसरा डिसीजन लें, दूसरी चॉइस करें। तो इस तरीके से देखिए आप इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज में रह सकते हैं और आप सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं, आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और यहाँ पे देखिए लेजीनेस का कार्ड भी उसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि आप अगेन हो सकता है विजुलाइज कर रहे हो जो भी आप चाहते हैं उसको लेकर आप एक you know जिसे बोलते हैं विजन बना रहे हो, ख्वाब देख रहे हो, लेकिन कॉन्क्रीट रियलिस्टिक स्टेप्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और दूसरी चीज़ लेजीनेस का कार्ड कहता है कि हो सकता है आप थोड़ा सा रिलैक्स करने के मूड में हैं, थोड़ा सा चीज़ों को एंजॉय करने के मूड में हैं, फन मज़ा मस्ती करने के मूड में हैं। एंड देखिए मिड वीक के लिए यहाँ पे सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि या तो कोई इंसान है आपकी लाइफ में, उनके इंटेंशंस, मोटिव्स आपके लिए ठीक नहीं हैं, वो थोड़ा सा आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली आपके साथ डील कर रहे हैं, या फिर आपकी एनर्जीज हो सकती हैं जहाँ पे आप किसी चीज़ से एस्केप करना चाह रहे हैं, किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचना चाह रहे हैं। और देखिए इस कार्ड को अगर हम मेन कार्ड के साथ कंबाइन करें तो I think you know जो मेन कार्ड को यही कार्ड क्लेरिफाई करता है कि आपने हो सकता है पीछे रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कोई, या फिर आपके ऊपर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी पड़ गई, आप नहीं लेना चाह रहे थे, आप उससे एस्केप करना चाह रहे हैं, आप उससे बचना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है बस बहुत हो गया, अब मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकती हूँ, चाहे मैंने खुद से ली है चाहे मेरे ऊपर आ गई है। तो आप थोड़ा सा भागना चाह रहे हैं उससे, लेकिन आप भाग नहीं पा रहे हैं। एंड यहाँ पर ट्रस्ट का कार्ड आपको हो सकता है किसी लेवल पे गाइडेंस दे रहा है। Just have complete faith and trust, जिस भी गॉड को आप मानते हैं अपने आप चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएंगी। या फिर देखिए आप एस्केप भी कर रहे हैं, आप बचना भी चाह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आप you know ट्रस्ट वाली एनर्जीज में भी रहते हुए दिख रहे हैं। जिस गॉड को मान रहे हैं उनको भी याद करते हुए बोल रहे हैं कि भाई आपके ऊपर पूरा ट्रस्ट है, बस सब संभाल लो, अब ये ना और हो नहीं रहा है मुझसे, अब मैं और ज़्यादा ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या फिर जो भी सिचुएशन है जिसको लेकर आप थोड़ा सा अगर परेशान हो रहे हैं, मायूस हो रहे हैं, उसमें से बाहर निकलना चाहता हूँ, चाहती हूँ। तो कहीं you know एक ट्रस्ट भी आप रखते हुए दिख रहे हैं या फिर आपको कार्ड्स कह रहे हैं कि ट्रस्ट आप ज़रूर रखें। एंड देखिए एंड ऑफ this week के लिए seven of pentacles and maturity के कार्ड्स कहते हैं। आप खुद को क्रॉस रोड्स पे पा सकते हैं जहाँ पे आप जो भी सिचुएशन में हैं उससे रिलेटेड क्या फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन लें, क्या you know आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए, क्या करेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा, क्या नहीं करेंगे तो चीज़ें बेटर रहेंगी। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं और बहुत मैच्योरिटी के साथ आप चीज़ों को डील कर रहे हैं। एक नई बिगनिंग आप प्लान कर रहे हैं, लाना चाह रहे हैं, या फिर अगर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से नई बिगनिंग हो रही है तो आप you know pause करके चीज़ों को अच्छे से समझना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि कुछ कैंसेरियंस या फिर बहुत सारे कैंसेरियंस थोड़ा सा you know पीछे भी मुड़कर देख रहे हैं, आपने क्या किया जिससे कि आपको एक अच्छा रिजल्ट मिला, एक पॉजिटिव आउटकम मिला, क्या किया जिससे आप परेशान हुए, उन चीज़ों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, जिनसे पॉजिटिव रिजल्ट मिला उनको परस्यू करें, उनके बेसिस पर you know action initiatives future के लिए डिसाइड करें या फिर लें। तो इन्हीं सब चीज़ों को सोचते हुए दिख रहे हैं। नटशेल में एक नई बिगनिंग से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है एंड हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी आप ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं। और आप देखते हैं कैंसेरियंस कि आपके लिए क्या गाइडेंस है for the upcoming week. Guidance for Cancerians कर्क राशि फॉर द अपकमिंग वीक. तो मास्टर का कार्ड है। Need not say anything Cancerians, जिस गॉड को मानते हैं उन पे फेथ रखें। आपके लिए देखिए यहाँ पे ट्रस्ट का भी कार्ड है और गाइडेंस के लिए मास्टर का कार्ड आपको एश्योरेंस दे रहा है कि God is with you and trust me Cancerians, जो भी हो रहा है ना, हो सकता है अभी it is not making sense, आप नई चीज़ों को समझ पा रहे हैं, बट जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे लाइफ में आपको रियलाइज़ होगा कि जो अभी चीज़ें आपको ठीक नहीं लग रही हैं, आपको अच्छी नहीं लग रही हैं, उनका कोई ना कोई मीनिंग है और वो कहीं फ्यूचर में एक ब्यूटीफुल एनर्जीज आपकी लाइफ में लाने के लिए एक, जिसे बोलते हैं ना कि बेस बन रहा है या एक तैयारी हो रही है, प्रिपरेशन हो रही है। तो फिर से मैं कहूँगी मास्टर का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज की बात करता है और साथ ही साथ you know reading में ट्रस्ट का कार्ड आना, आने का मतलब यही है, again God is with you. जिस गॉड को आप मानते हैं उनकी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। अगर अभी इस वीक कोई चीज़ आपको नहीं भी ठीक लग रही है आप उन पे फेथ करें। Everything is working in your favour. आप इस वीक देख पा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, नहीं देख पा रहे हैं तो भी। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक की रीडिंग। एंड नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट करी, कितना आप कनेक्ट कर पाए।